सभी किसान बागवानों को मेरा नमस्कार। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सीडलिंग प्लांट ज़्यादा बेहतर होते हैं या फिर हमें Rootstock में काम करना ज़्यादा बेहतर या फिर फ़ायदेमंद रहता है। इससे पहले कि मैं अपनी बात रखूं, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा रेनी सीज़न शुरू होने वाला है, तो अपने ऑर्चर्ड में आप सभी बागवान भाई जल निकासी का प्रॉपर ध्यान रखें ताकि आपके बगीचे में लगे हुए पौधों को किसी तरह का कोई नुकसान ना हो, क्योंकि आवश्यकता से पानी की अधिकता जड़ सड़न में सहायक होता है। अब बात करते हैं सीडलिंग प्लांट ज़्यादा बेहतर और फ़ायदेमंद रहता है या फिर Rootstock. तो यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, ये जो आप वीडियो में ग्राफ्टेड प्लांट देख पा रहे हैं, यहाँ पर ये पहले चेरी का बगीचा लगा हुआ था जिसमें हमने फरवरी में ब्लैक एम्बर और फ्रायर की ग्राफ्टिंग की है। अब यहाँ पर बात आती है कि Rootstock ज़्यादा बेहतर है या फिर सीडलिंग प्लांट। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो चेरी के प्लांट यहाँ पर पहले लगे हुए थे, ये सभी प्लांट्स Rootstock में ग्राफ्टेड प्लांट यहाँ पर लगाए गए थे, जिसमें हमने फरवरी में कुछ एक प्लांट को छोड़कर सभी प्लांट्स में प्लम की ग्राफ्टिंग की है। आजकल यहाँ पर सभी ग्राफ्टेड प्लांट में तौली किए जा रहे हैं। इस मिट्टी में हमें वाइट ग्रब, जिसे हम रूट कटर या फिर सफ़ेद कीड़ा भी बोलते हैं, काफ़ी मात्रा में यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप वीडियो में देख पा रहे होंगे काफ़ी सारी मात्रा में एक ही तौली से ये जो रूट कटर होता है हमें मिल रहा है। ये जो रूट कटर होता है, एक बार जड़ के पास आने पर एक ही कीड़ा काफ़ी नुकसान कर देता है, बहुत सारी जड़ों को खा लेता है और जड़ों के पास ही इसका प्रजनन और लाइफ साइकिल चलता है। खासकर ये वाइट ग्रब जब सेब के छोटे पौधों की जड़ में पहुंच जाता है तो उस पौधे को यह पूरी तरह से नष्ट कर देता है। अब हम वापस उसी टॉपिक में आते हैं, सीडलिंग बेस्ट है या फिर Rootstock. यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये नेचुरली जो मिट्टी के अंदर मिलने वाले अर्थवॉर्म है, तौली में इनकी मौजूदगी हमारे प्लांट्स को काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है, ये काफ़ी बेनिफिट्स हमें देते हैं। तो बागवान भाइयों, यहाँ अब मैं ये जो Rootstock में चेरी यहाँ पर पहले लगी हुई थी, मैं इस Rootstock की एक जड़ निकाल कर आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखें, हर वर्ष इन Rootstock में नई जड़ें निकलती है, नई जड़ों का निर्माण होता है और काफ़ी अधिक मात्रा में इसमें फीडर रूट्स बनते रहते हैं। यहाँ पर आप देखें कितनी अधिक मात्रा में यहाँ फीडर रूट्स बनते हैं, जो कि प्लांट्स को हेल्दी रखने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं। और जबकि सीडलिंग प्लांट में हर वर्ष इतनी फीडर रूट्स और जड़ें नहीं बन पाती हैं, जिस कारण से वाइट ग्रब सीडलिंग प्लांट को ज़्यादा नुकसान कर देता है या फिर छोटे पौधे को पूरी तरह से सुखा देता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तोड़कर एक जड़ निकाल दी है। थोड़ा यहाँ मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ।
यहाँ से इस जड़ को वाइट ग्रब ने काट कर पूरी तरह से नष्ट कर दिया था और उसके बाद आप देख पा रहे हैं कितनी हेल्दी जड़ें यहाँ से डेवलप हुई हैं। Rootstock की सबसे बड़ी खासियत यही है कि इसमें काफ़ी तेज़ी से जड़ें बनती हैं और फिर रूट्स भी काफ़ी अधिक मात्रा में बनते हैं, जिस कारण से जो ये वाइट ग्रब होता है Rootstock को ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर मैं आप सभी किसान बागवानों को बताना चाहूँगा, जिस क्षेत्र की मिट्टी में वाइट ग्रब की अधिकता रहती है और वाइट ग्रब कंट्रोल नहीं होता है तो वहाँ पर Rootstock में काम करना बहुत ही बेहतर है और काफ़ी लाभप्रद है। तो जब मैंने सेब की स्पर वैरायटी सीडलिंग में ग्राफ्ट की और Rootstock में काम करना शुरू किया, शुरुआती दौर में मैंने अपने ऑर्चर्ड में पाया कि ये जो वाइट ग्रब होता है Rootstock के मुकाबले सीडलिंग प्लांट में 50% ज़्यादा नुकसान करता है, इसकी जड़ें ज़्यादा खाता है, क्योंकि सीडलिंग प्लांट Rootstock तक जड़ें और फीडर रूट्स तैयार करने में सक्षम नहीं है, जबकि हम सीडलिंग प्लांट में भी अच्छी क्वालिटी का सेब तैयार कर सकते हैं। ये Rootstock को मैं इसलिए बेहतर बता रहा हूँ क्योंकि जहाँ की मिट्टी में, जिस क्षेत्र में वाइट ग्रब काफ़ी अधिक मात्रा में मिलता है या फिर इसकी अधिकता रहती है, वहाँ हमें Rootstock में काम करना काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि ये जब Rootstock की जड़ें खाता है तो Rootstock उतनी ही तेज़ी से फीडर रूट्स और जड़ें डेवलप करने में सक्षम हैं। तो किसान बागवान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप सभी को मिलती रहे।